आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पे। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल का भी subscribe कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, सबसे पहले नोटिफिकेशन आप ही को मिलेगा। तो दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है भारत के ऊपर, इसमें कितने राज्य, कितना क्या है, कौन से राज्य में क्या विशेषता है, इसके बारे में आज आपको हम बताते हैं। तो चलते हैं अपने टॉपिक पे।
जानिए वर्तमान में अब कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश है। तो बताते हैं दोस्तों, भारत में अब 28 राज्य और 9 केंद्र शासित प्रदेश के साथ एक समृद्ध देश है। इस देश के हर राज्य में अद्वितीय आकर्षण, अद्वितीय इतिहास और अद्वितीय संस्कृति है जो इसे बाकी हिस्सों से अलग रखती है। भारत के सभी राज्यों का पता लगाने की ज़रूरत है क्योंकि वे पर्यटन संभावनाओं का विस्तृत स्पेक्ट्रम प्रदान करते हैं। 2020 में देश में पूर्ण राज्यों की संख्या 29 से घटकर 28 हो गई है और केंद्र शासित प्रदेश की संख्या 8 हो गई है। 2020 में भारत 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश के साथ एक समृद्ध देश है। भारत के राज्य अपनी शांति के लिए जानते हैं, आप जानते होंगे। वर्तमान में भारत के सभी 28 राज्य यहाँ दिए गए हैं। पहला आपको एक एक करके नाम बताऊंगा दोस्तों। तो पहला है दोस्तों हमारा है आंध्र प्रदेश, दूसरा अरुणाचल प्रदेश, तीसरा असम, चौथा बिहार, पांचवा छत्तीसगढ़, छठा गोवा, सातवां गुजरात, आठवां हरियाणा, नौवां हिमाचल प्रदेश, दसवां झारखंड, ग्यारहवां कर्नाटक और बारहवां केरल, तेरहवां मध्य प्रदेश, चौदहवां महाराष्ट्र, पंद्रहवां मणिपुर, सोलह मेघालय, सत्रह मिजोरम, अठारह नागालैंड, उन्नीस उड़ीसा, बीस पंजाब, इक्कीस राजस्थान, बाईस सिक्किम, तेईस तमिलनाडु, चौबीस तेलंगाना, पच्चीस त्रिपुरा, छब्बीस उत्तर प्रदेश, सत्ताईस उत्तराखंड, अट्ठाईस पश्चिम बंगाल। तो दोस्तों हर राज्य के बारे में आपको एक एक करके बताएंगे, इसकी क्या खूबसूरत, क्या उसकी खूब मतलब खूबियाँ है उसके अंदर। तो दोस्तों पहले हम बताएंगे आपको आंध्र प्रदेश का। भारत के दक्षिण पूर्वी तट पर चढ़न चढ़ना आंध्र प्रदेश भारत का चौथा सबसे बड़ा राज्य है। राज्य एक समृद्ध इतिहास का आनंद लेता है और साथ ही साथ एक महत्वपूर्ण बौद्ध केंद्र भी बन, बना रहता है। दूसरा दोस्तों अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश भारत के उत्तर पूर्वी हिस्से में स्थित एक राज्य है। अपनी प्राचीन सुंदरता और हरे जंगलों के लिए जाना जाता है। राज्य को उगते सूरज की भूमि भी कहा जाता है। भारत की एक कम आबादी वाला राज्य है अरुणाचल प्रदेश। तो दूसरे तीसरे पे हम चलेंगे असम। उत्तर पूर्वी भारत असम का शानदार प्रवेश द्वार भारत का सबसे सुंदर राज्य बना हुआ है। राज्य में प्रकृति का एक धन है जो छूटे और अनदेखा है। तो दोस्तों हम चौथा चलेंगे बिहार। सांस्कृतिक रूप से समृद्ध और ऐतिहासिक रूप से चमकदार बिहार एक समृद्ध भारतीय राज्य है। राज्य में बौद्ध धर्म और जैन धर्म के साथ गहरा संबंध है जो दुनिया भर के कई तीर्थ यात्रियों को आकर्षित करता है। यह सबसे पवित्र बोधि वृक्ष का घर है जिसके तहत राजकुमार सिद्ध ने ज्ञान प्राप्त करने के लिए ध्यान दिया था। पांचवा छत्तीसगढ़।
छत्तीसगढ़ का नवगठित राज्य भारत में आपकी छुट्टियों की योजना बनाने के लिए एक आश्चर्यजनक गंतव्य बनाया हुआ है। राज्य आपको जनजातीय इतिहास, प्रकृति और वन्य जीवन का एक संपूर्ण सल्यान प्रदान करता है जिससे आप अधिक चाहते हैं। इसे दोस्तों छठा चलेंगे गोवा। सुंदर रूप से भारत के पश्चिम तट से टकराया गया गोवा सबसे छोटा भारतीय राज्य है। यह जीवन की भावनाओं से बड़ा है। यह बड़ा है कुछ सबसे खूबसूरत समृद्ध तटों को एक साथ बुनाई के साथ। यह दुनिया का असली समृद्ध तट स्वर्ग है जो दुनिया भर के यात्रियों का स्वागत करता है। तो दोस्तों इसी तरह चलेंगे सातवें पे गुजरात। अपने राजसी किलों और महलों, लुभावनी राष्ट्रीय उद्यानों और पवित्रतम मंदिरों के लिए जाना जाता है। गुजरात भारत का छठा सबसे बड़ा राज्य है। इस सांस्कृतिक रूप से समृद्ध राज्य के स्थान स्थानीय लोग अपनी परंपराओं के लिए प्रति गहराई से है और अपने धर्म का पालन दिल से करते हैं। इसे दोस्तों आठवां हरियाणा। भगवान का निवास हरियाणा राज्य आध्यात्मिकता के पानी के टपकने वाली कुछ राजसी जगहों के माध्यम से चलते चलने के लिए आदर्श है। राज्य का एक महान इतिहास है जो स्पष्ट रूप से याद दिखाए गए शहरों में दिखता है। यह अरावली की तलहटी में खूबसूरत से स्थापित है जो इसकी प्राकृतिक उत्कृष्टता में जोड़ता है। तो दोस्तों इसी तरह चलेंगे नौवा हिमाचल प्रदेश। आश्चर्यजनक बर्फीली चोटी और बढ़ती और गिरने वाली नदी घाटियों के साथ हिमाचल प्रदेश भारत में सबसे लोकप्रिय साहसिक अवकाश गंतव्य बनाया हुआ है। इसी तरह दोस्तों चलेंगे हम दसवें पे झारखंड। वन भूमि झारखंड प्राकृतिक प्रेमियों के लिए एक सुंदर स्वर्ग है। अपनी आकर्षक पहाड़ियों, एक खूबसूरत झरने, समृद्ध हरियाली और जीवंत संस्कृति में जानने के लिए यहाँ जाए। यहाँ रहने वाले प्रमुख जनजातीय आबादी के कारण झारखंड ने बड़े लोकप्रिय अर्जित की है। राज्य में बत्तीस जनजातियाँ हैं जिनमें मुंडा, थल, ओरेन, खारिया, गोंड, कोकल, कोल इत्यादि शामिल है। तो दोस्तों इसी तरह चलेंगे ग्यारहवा कर्नाटक। ज्वलंत संस्कृति, इतिहास, संवाद, परिदृश्य और नृत्य रूप का एक टेपेस्ट्री कर्नाटक अपने राजसी सब आभा के साथ लाखों लोगों के दिल जीतता है। देश में तीन हज़ार छः सौ केंद्रीय संरक्षित स्मारकों में से पाँच सौ सात राज्य है। बारहवें पे चलेंगे दोस्तों केरल। सही ढंग से भगवान का अपना देश कहा जाता है। केरल सबसे सुंदर भारतीय राज्य है जो अपनी प्रतिष्ठा, संस्कृति और प्रकृति के प्रतिफल के लिए जाना जाता है। यहाँ जाए और आपको हथेली के किनारे वाले बैक वाटर, प्रमाणिक कला और वास्तुकला स्पा को फिर से जीवित करने और वन्य जीवन पर हमला किया जाएगा।
इसी तरह चलेंगे तेरहवा मध्य प्रदेश। भारत का बहुत दिल मध्य प्रदेश आपको विशिष्ट की एक टेपेस्ट्री लाता है, जिसमें सही किलों, ज़बरदस्त स्थलीयकृति, रोमांचक वन्य जीवन और प्राचीन गुफाओं और मंदिर शामिल है। अब चलेंगे दोस्तों हम चौथा महाराष्ट्र। महाराष्ट्र आकर्षण के एक सुंदर विपरीतता लाता है जो सभी आयु वर्ग के यात्रियों को आकर्षित करता है और इस राष्ट्रीय भारतीय राज्य को पसंद करता है। सपनों के शहर से मुंबई, महाबलेश्वर, लोनावाला और खंडाला जैसे कुछ मोहक पहाड़ी स्टेशनों पर महाराष्ट्र के प्रलोभन की कोई कमी नहीं है। मणिपुर पाँच पंद्रहवा दोस्तों मणिपुर है हमारा। मणिपुर जिसे अक्सर भारत का स्विट्जरलैंड कहा जाता है, उत्तर पूर्व भारत का अनादायक मणि है। मणिपुर की सुंदरता आत्ममोहक है। आप यहाँ माँ प्राकृतिक के हर मुखौटों को देखते हैं, जिसमें घने जंगलों, रोलिंग पहाड़ियों और दूर तक फैले हुए पन्ना चाय बागान शामिल है। इसी तरह दोस्तों चलेंगे सोलहवां मेघालय। बांग्लादेश के दो मैदानों से असम घाटी की विभाजित करते हुए मेघालय उत्तर पूर्व भारत का सबसे अमूल्य रत्न माना हुआ है, जो अपनी विविध प्राकृतिक सुंदरता के लिए प्यार करता है। तो इसी तरह दोस्तों सत्रहवां मिजोरम। उत्तर पूर्वी भारत का एक कम ज्ञात मनी मिजोरम गिल्ड्स और गैलमर के नकली परतों से बहुत दूर है। राज्यों को सर्वशक्तिमान द्वारा विभिन्न प्रकार की स्थलकृति के साथ आशीर्वाद दिया गया है, जो मानव आत्मा को अनदेखा करने का अवसर प्रदान करता है। अठारह अठारह होगा दोस्तों नागालैंड। नागालैंड अनगिनत पहाड़ियों से सजे हुए उत्तर पूर्व भारत आने वाले लोगों के लिए बेहद खुशी है। इसमें एक अनजानी खिंचाव है जो प्रत्येक मानव का आत्मा को कोर को खोलने देता है। स्थानीय लोगों के नाटकीय सिर से सिर के कपड़े से भोजन में बहुत अच्छा स्वाद, त्योहारों में कंपन से कुछ अनदेखी परंपराओं तक इस राज्य में हर किसी के लिए कुछ है। उन्नीसवां चलेंगे दोस्तों उड़ीसा। भारत का जनजातीय राज्य उड़ीसा इतिहास में डूबने वाले प्राकृतिक के बारे में है। यह जाए और इस राज्य के अविश्वसनीय वास्तुकला से चकित हो जाए। तो दोस्तों इसी तरह बीसवा पंजाब। भारत की सबसे जीवित और खुशहाली स्थिति पंजाब को पांच नदियों की भूमि के रूप में जाना जाता है। यह सबसे उपजाऊ भारतीय राज्य है जहां कोई खेती की दूर दराज के विस्तार को देखा सकता देख सकता है। पंजाब के स्थानीय लोग पंजाबियों ज़्यादातर सिख समुदायों से संबंधित है, जहां पुरुषों को रंगीन सूट में चमकदार टाइबाइन और महिलाओं को पहने हुए देखा जा सकता है। इक्कीसवां दोस्तों होगा राजस्थान। राजस्थान और महाराज राज महाराजा राजस्थान की भूमि भारत के ताज़ा में एक अमूल्य गहना है। राज्य आपको उस समय के रेत पर एक अविस्मरणीय सवारी पर ले जाता है, जहां आप समृद्ध भारतीय इतिहास के बारे में कुछ अनजान कहानियों का पता लगता है, जब आप भारत को गोल्डन स्पैरो कहा जाता था। इसी तरह दोस्तों हम चलेंगे बाईसवां सिक्किम। राजसी हिमालय द्वारा सैन्य ढंग से झुका हुआ सिक्किम भारत के उत्तर पूर्वी हिस्से में स्थित है। राज्य अनगिनत छोटे मठों के लिए जाना जाता है, जो एक इसके दृष्टिकोण में ज्वलंत रंग जोड़ते हैं। तो इसी तरह दोस्तों तेईसवां पे चलेंगे हम तमिलनाडु। पन्ना नाडु के दक्षिण पन्ना नाडु के दक्षिण भारत के ताज़ा के लिए बेहद सुंदरता जोड़ते हुए पन्ना मनी आपको लुभाने का मिश्रण लाती है, जो सभी पसंदों और आयु समूह के लोगों को उत्साहित करती है। राज्य कला, संस्कृति और धर्म का सर्वोत्तम प्रदर्शन प्रदर्शन करता है, जो अदृश्य और बेजोड़ है। चौबीसवें पे चलेंगे दोस्तों त्रिपुरा। त्रिपुरा पूर्वोत्तर भारत में सत्ता सात बहनों के राज्यों में से एक है। यह अपनी संस्कृति, विरासत, वास्तुशिल्प, शानदार और भारी आकर्षण के साथ एक सुंदर छवि रखता है। यहाँ पर जाए और वन्य जीवन की समृद्धि विविधता के अलावा अपने आश्चर्य पहाड़ों और प्राचीन झीलों और प्राचीन मंदिरों के से भयभीत हो जाए। दोस्तों इसी चलेंगे पच्चीसवां तेलंगाना। तेलंगाना 22 जून 2014 को स्थापित एक नवनिर्मित भारतीय राज्य है। यह पहले आंध्र प्रदेश का हिस्सा था। तेलंगाना सबसे राष्ट्रीय आकर्षण हैदराबाद में कुछ शानदार गुंबद और प्रागैतिहासिक मस्जिदों, मकबरे और किले के मीनार आवास है। तो सीधे दोस्तों चलेंगे छब्बीस उत्तर प्रदेश। भारत के हार्टलैंड को सही ढंग से बुलाया जाता है। उत्तर प्रदेश के एक शानदार सांस्कृतिक विरासत का दावा करने के लिए जाना जाता है। यह समृद्ध ऐतिहासिक कहानियों की भूमिका है। यह एक साथ मिलकर संस्कृतियों के विभिन्न रंगों की भूमि है। यहाँ विभिन्न धर्मों की भूमि है और यहाँ सुगंधित भोजन के मनोरंजक मिश्रण की भूमि है। तो दोस्तों इसी तरह सत्ताईस उत्तराखंड। राजसी हिमालय के मोहक विशेषता के साथ घूमना उत्तराखंड प्रकृति का एक अद्भुत उपहार है, जहां आप कायाकल्प और रिफ्यूल कर सकते हैं। उत्तराखंड के प्राकृतिक मुखौटे जबड़े गिर रहे हैं। प्राचीन नदियों से लेकर ऊंचे पहाड़ तक, समृद्ध वन्य जीवन से दूर तक फैले परिदृश्य तक पृथ्वी पर इस स्वर्ग में आपको हमेशा के लिए झुकाव रखने के लिए पर्याप्त आकर्षित है आकर्षण है। तो दोस्तों इसे अट्ठाईसवां हमारा आज का लास्ट पश्चिम बंगाल भारत के सबसे सांस्कृतिक रूप से समृद्ध राज्यों में से एक है। पश्चिम बंगाल आनंददायक बोल संगीत, सफ़ेद और लाल साड़ी पहने हुए महिलाएं, धरीदार बंगाल बाघ, विशाल खग खंगचेंजोंगा के विचार, एक महान इतिहास और कुछ जबड़े आधुनिक दिन के चमत्कार छोड़ने के बारे में है। भारत में कुल केंद्र शासित प्रदेश है नौ। नौ केंद्र शासित प्रदेश का नाम है दोस्तों राष्ट्र की राजधानी क्षेत्र दिल्ली, फिर दूसरा दोस्तों अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, और दोस्तों तीसरा होगा चंडीगढ़, और दोस्तों चौथा होगा दादर और नगर हवेली दमन और दीव, और दोस्तों उसके बाद होगा लक्षद्वीप, फिर इसके बाद दोस्तों होगा पुदुचेरी, फिर इसके बाद दोस्तों जम्मू कश्मीर, फिर इसके बाद लद्दाख। दोस्तों इससे मिलते जुलते कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। जो क्वेश्चन है दोस्तों राज्यों के बारे में पूछे जाने वाले प्रश्न जो है, भारत में कुल कितने राज्य है? वर्तमान में भारत में 28 राज्य है। भारत में कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश है? भारत में अब 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश के साथ एक समृद्ध देश है। भारत की राजधानी का नाम क्या है? दिल्ली। बताइए भारत में कितने राज्य है 2020 में? 28 राज्य। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको भारत के बारे में बहुत पता होगा।
दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया लास्ट तक बने रहने के लिए। अगर आप अभी तक हमारे चैनल पर बने पड़े हो तो प्लीज़ प्लीज़ अभी जाकर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, जिससे सबसे पहले नोटिफिकेशन आप ही को मिलेगी। जो भी हमारा सबसे पहले वीडियो आएगा आप ही के पास नोटिफिकेशन उसका सबसे पहले आएगा। और हाँ, साथ ही साथ लाइक भी कर दीजिएगा, जिससे हमें प्रोत्साहित मिलेगा, आपके लिए नए नए वीडियो बनाते रहेंगे और लाते रहेंगे, और आपके चेहरे पे स्माइल बनी रहेगी और ज़िंदगी में आप कभी खालीपन महसूस ही नहीं करोगे जब तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर रखोगे। इतना मेरा आपको वादा है। और दोस्तों हाँ, और भी ग्रुप में अगर आप ज्वाइन होना चाहते हो हमारे टेलीग्राम ग्रुप में, तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप ज्वाइन हो सकते हो। धन्यवाद।